Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में Future Retail लिमिटेड के लिए बातचीत करेंगे। दिल्ली हाई कोर्ट से एक खबर है, इसके ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं Finance Market को सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए, ताकि दोस्तों आपको कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। और Demat या Trading Account के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। अगर हम Future Retail लिमिटेड का शेयर प्राइस देखें तो आज से 11 मई 2021 को भी ये 16.15 के लोअर सर्किट के ऊपर ओपन हुआ और वहीं बंद हुआ। Two lakh seven thousand two hundred one total volume और 16.15 के करस्पॉन्डिंग मार्केट कैप 875 करोड़ रुपए है। दोस्तों आइए खबर की बात करते हैं। खबर सीधे समझने की कोशिश करें अगर तो Future Retail लिमिटेड को दिल्ली हाई कोर्ट ने डिफेंड किया है, ये बताते हुए कि सिंगापुर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन सेंटर की तरफ से डायरेक्टिव जो दिए गए थे उनको ब्रीच नहीं कर नहीं किया है। अब देखिए यहाँ पे लैंग्वेज पे ध्यान दीजिए, Future Retail may not have been in breach of S I A C ruling, ये दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से कहा गया है। ऐसा इसलिए कहा गया है, किस आधार पे कहा गया है, ये बात भी आपको जानना जरूरी है। दिल्ली हाई एक चीज़, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आज बारह, इलेवेंथ मई है, अ, आज हम इलेवेंथ मई में बातचीत कर रहे हैं और ट्वेल्थ मई 2022 यानी कल का दिन जो है इसके लिए एक डेडलाइन थी। क्यों अब ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि आपको पता है कि सुप-, अ, आपको पता है कि इनको एनसीएलटी ने, अ, 12 मई तक डेडलाइन दी थी कि आप जो है अपना रिस्पांस फाइल करिए, क्योंकि एनसीएलटी इसके खिलाफ insolvency proceedings bank of India के एप्लीकेशन के आधार पर, अ, करवाने, करवा सकता है और इसके लिए इनको 12 मई तक का टाइम दिया गया था। तो डेडलाइन से पहले की ये खबर है जो मैं आपसे चर्चा कर रहा हूँ। थोड़ा सा मैं डिले हो गया क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी। अगर हम खबर की बात करें यहाँ पे तो दिल्ली हाई कोर्ट ने यहाँ पे ऑब्जर्वेशन ये दिया है इस चीज़ को लेकर के कि सिंगापुर आर्बिट्रेशन सेंटर की तरफ से, आर्बिट्रेशन सेंटर की तरफ से जो रूलिंग थी उस रूलिंग में ये कहीं नहीं कहा गया था कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं वो किसी भी तरीके से डील साइन नहीं कर सकते कोई भी रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के साथ। ये सिंगापुर आर्बिट्रेशन सेंटर की कोई भी किसी भी तरीके से डायरेक्टिव रूलिंग का के अंदर मेंशन नहीं था। 900 समथिंग के से ज़्यादा फ्यूचर ग्रुप के फ्लैगशिप स्टोर्स को रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की सब्सिडरी कंपनी Reliance Retail ने पोजीशन में ले लिया था। और इसको लेकर के एसबीआई और Amazon तो लगातार कोशिश करता ही रहा है, सेबी से भी उसने लेटर लिख करके डिमांड किया है इसके लिए इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। इसके अलावा आरबीआई से एक इमीडिएट ऑडिटिंग की डिमांड करी है। तो Amazon तो चाह ही रहा है, Amazon तो बिल्कुल भी उसका जायज़ है, वो ये ढूंढने की कोशिश कर रहा है कि कहीं ना कहीं इन लोगों ने गलती करी है, उसका प्रूफ मिले, क्योंकि प्रूफ के आधार पर वो आगे इस केस को और ज़्यादा इंटेंसिफाई कर सकता है और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड से इन लिए हुए स्टोर्स को वापस छीनने की कोशिश कर सकता है। और रिलायंस ने जो किया है वो कहीं ना कहीं गलत तो है, लेकिन Future Retail लिमिटेड और रिलायंस के इस किए धरे कारनामे को दिल्ली हाई कोर्ट कह रहा है कि ये एसआईएसी के दिए हुए डायरेक्टिव्स को ब्रीच नहीं करता। अब यहाँ पे Future Retail लिमिटेड ने अपने लीजेस को सरेंडर कर दिया था लैंडलॉर्ड को, यानी लैंडलॉर्ड को जब किराया नहीं दे पा रहा है Future Retail लिमिटेड तो अपने हाथ खड़े कर लिए। अब लैंडलॉर्ड्स ने क्या किया कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के साथ एक एग्रीमेंट साइन कर लिया। तो इस केस में ये पॉसिबल नहीं है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड जो है किसी भी तरीके से मना करे, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के सामने लैंडलॉर्ड्स खड़े हैं, राइट, Future Retail लिमिटेड नहीं खड़ा है। तो Future Retail लिमिटेड का, Future Retail लिमिटेड के ऊपर डायरेक्टिव्स अप्लाई होंगे ना एसआईएसी के, ना कि लैंडलॉर्ड्स के ऊपर और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड या ना इन दोनों के बीच के रिलेशंस के ऊपर। तो यहाँ पे इन टर्न हुआ क्या कि लैंडलॉर्ड्स ने रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को अप्रोच किया और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड तो ये चाहता ही था कि वो कहीं ना कहीं से एक मौका मिले ताकि इन स्टोर्स को किसी तरीके से वो एक्वायर कर सके, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के Mukesh Ambani का निशाना kishore Biyani को बचाना नहीं था, ना ही फ्यूचर ग्रुप को बचाना था। फ्यूचर ग्रुप के जो स्टोर्स थे, जो एसेट्स थी, जो नाम था, जो ब्रांड वैल्यू थी, उनको पाना था और उसको पाने के लिए लैंडलॉर्ड्स के रूप में एक मौका मिल गया। और शायद इसी वजह से ये जो लैंडलॉर्ड्स थे इन्होंने इन टर्न रिलायंस के साथ डील साइन कर ली और रिलायंस ने अपनी सब्सिडरी के माध्यम से इन 975 स्टोर्स को छीन लिया। और फिर बाद में आपको पता ही है कहानी। तो इन्हीं बातों के आधार पर जस्टिस सी हरिशंकर ने मंडे को, ये बात 10 मई की खबर है, अगेन मैं कहूँगा तबीयत थोड़ी सही नहीं थी जिसको मैं टाइमली, जिसकी वजह से बता नहीं पाया आपको, तो जिसकी वजह से ये लीजेस को सरेंडर कर दिया Future Retail ने और इसको इसके लैंडलॉर्ड्स ने रिलायंस के साथ डील साइन करी और ये 975 स्टोर्स ले गया और इसके बदले उन्होंने कुछ 4800 समथिंग करोड़ लाइक दैट इन्होंने पे भी किया था इन लैंडलॉर्ड्स को। और ये एक पूरी स्टोरी आगे की आपको पता है। अब देखना होगा कि एनसीएलटी आगे क्या करता है। आज 12 मई है, सॉरी 11th मई है और टुमारो इज़ ट्वेल्थ, तो हम देखना चाहेंगे कि आगे तब तक kishore Biyani की तरफ से क्या अपडेट आती है। मैं आगे आपसे जो कुछ होगा डिस्कस करूंगा एंड, uh, टाइमली आपको वीडियोस जो है मिलेंगे। सो, चलिए अपना ख्याल रखिए, मैं आगे और Research करूंगा और आ, आप लोगों को इसके ऊपर कुछ अपडेट मिलेगी तो पता बताऊंगा आपको। Okay, so take care.